दिवंगत बॉलीवुड एक्टर सुशांत सिंग राजपूत की आखिरी फिल्म दिल बेचारा का फैंस को बेसबरी से इंतजार है। अनि बुधवार को फिल्म का दूसरा गाना तारे गिंट रिलीज होने जा रहा है। रिलीज से पहले तारे गिंट का शूटिंग वीडियो सामने आया है जिसे फिल्म के डाइरेक्टर मुकेश चाबडा ने खुद शेयर किया है। करते हुए कैप्शन लिखा, तारे गिन गाना आ रहा है कल. हाँ ऐसे ही खेलते-खेलते मस्ती में हो गया. देख लो प्यार का गाना है. प्यार से बनाया है. बस प्यार ही देना. दोनों बहुत प्यारे लग रहे हैं. उद्धरन, सुशांत सिंग, राजपूत और संजना पर फिल्म आया गया, तारे गिन, मोहित चौहान और श्रेया घुशाल ने गाया है. इस काने में संगीत आसकर अवार्ड बिनिंग म्यूजिक कमपोजर ए आर रह्मान का है. गौर तलब है कि सुशांत सिंग, राजपूत के निधन को 14 जुलाई को एक महीना पूरा हो गया. मुकेश चाबरा ने उन्हें याद करते हुए मंगलवार सुबह एक एमोशनल पोस्ट लिखा था. उन्होंने लिखा एक महीना हो गया है आज. अब तो कभी फोन भी नहीं आएगा तेरा. मुकेश चाबरा साथ ही फिल्म की शूटिंग के दौरान की कई तस्वीरें भी शे गी. कुछ दिन पहले फिल्म का ट्रेलर लॉंच किया गया था, जो काफी पसंद किया गया. हाल ही में फिल्म का टाइटल ट्रेक रिलीज हुआ था. इसे भी फैंस का जबरदस्थ रिस्पॉंस मिला. अब 15 जुलाई को यानी बुधवार को फिल्म का दूसरा गाना तारे ग इनक का शूटिंग वीडियो सामने आया है, जिसे फिल्म के डाइरेक्टर मुकेश चाबरा ने खुद शेयर किया है. वीडियो में देखा जा सकता है कि मुकेश चाबरा एक बाइक पर सुषान्त सिंग राजपूत के पीछे पीठे हैं. वह सुषान्त को समझा रहे हैं कि क इस तरह एक ट्रेस संजना संगी बैठेंगी. समझाने के बाद मुकेश चाबरा बाइक से उतर जाएगा.